Hello hello hello, welcome welcome welcome. हाँ जी, क्या हाल चाल, सब बढ़िया, चकाचक। मैं आपका दोस्त और होस्ट अर्जुन जगवानी। तो आज आपकी जो यूनिट स्टार्ट होने वाली है वो है नई यूनिट आपकी करंट इलेक्ट्रिसिटी यूनिट नंबर टू। तो उसके बारे में चीज़ें देखेंगे, समझेंगे, जानेंगे, पहचानेंगे। तो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो आज जो हम लोग यूनिट है हम लोग की यूनिट सेकेंड, तो इसमें हम लोग कुछ टॉपिक्स पढ़ेंगे। कुछ तो बेसिक आपको पता होंगे, करंट वगैरह के बारे में आपको पता होगा, रेजिस्टेंस के बारे में पता होगा, वो बेसिक चलो ठीक है। और उसके अलावा हम लोग समझेंगे कि mobility of electron, like electrons किसी एक कंडक्टर में कैसे मूव करता है, तो उसके बारे में देखना, उसके बारे में जानेंगे, पहचानेंगे। ये मैं बता दूं कि इलेक्ट्रॉन किसी भी कंडक्टर में मूव करने के लिए, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट में जाने के लिए उस बेचारे इलेक्ट्रॉन को बहुत सारा स्ट्रगल करना पड़ता है भाई। जितना स्ट्रगल अनन्या पांडे ने किया होगा उतना स्ट्रगल हमारे इलेक्ट्रॉन को करना पड़ता है। तो ये देखेंगे, समझेंगे, जानेंगे, पहचानेंगे। तो देखते हैं। तो सबसे पहले तो बेसिक टॉपिक है, तो ये बेसिक टॉपिक तो आप बचपन से पढ़ते आ रहे हो कि कर, इलेक्ट्रिक करंट क्या होता है। इलेक्ट्रिक करंट होता है the rate of flow of charge is known as electric current. इसका फॉर्मूला लिखते हैं I equals Q upon T से, कि एक चार्ज का रेट ऑफ फ्लो हमें बताता है कि उसमें करंट कितना फ्लो हो रहा है। तो बेसिकली फ्लो करंट नहीं करता है, फ्लो करता है चार्ज। और किसी भी कंडक्टर में कौन सा चार्ज रिस्पॉन्सिबल है फॉर फ्लोइंग ऑफ करंट या फॉर, uh, है ना, तो करंट फ्लो करने के लिए कौन सा चार्ज रिस्पॉन्सिबल होता है? तो बेसिकली इलेक्ट्रॉन्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं करंट फ्लो करने के लिए। क्योंकि किसी भी कंडक्टर में, एक बात तुम लोगों को बहुत अच्छे से बता दूं कि कंडक्टर में फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तुम्हें मालूम है, ठीक है। कंडक्टर्स में फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जो कि मूव कर सकते हैं, ठीक है। ये तो चलो तुमको मालूम है कि फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये मूव कर सकते हैं, तो इनकी वजह से करंट फ्लो हो रहा है, ठीक। मतलब ये फ्लो हो रहा है तो हम कहते हैं कि चार्ज फ्लो हो रहा है। तो बेसिकली हम लोग करंट का डायरेक्शन इलेक्ट्रॉन के डायरेक्शन से रिवर्स लेते हैं, वो बात अलग है, ठीक है। तो करंट का direction is always reverse to the direction of electrons, flow of electrons. पर ये बात मानो, ये बात ध्यान में रखो कि जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं ये कहाँ से आए, जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं ये कहाँ से आए, ये इसके कंडक्टर के अंदर के एटम से ही तो आए होंगे। जाहिर सी बात है कोई एटम है उससे अगर इलेक्ट्रॉन निकाल दो तो उसमें क्या डेवलप हो जाता है, पॉजिटिव चार्ज डेवलप डेवलप हो जाता है due to deficiency of electron. तो यहाँ पे जितने भी एटम होंगे जिनसे ये इलेक्ट्रॉन्स, फ्री इलेक्ट्रॉन्स निकले होंगे, यानी from the outermost shell, outermost shell से निकलते हैं जो इजीली डिटैच हो जाए, तो ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स निकले होंगे, जिस जिस एटम से निकले होंगे उनका पॉजिटिव आयन भी तो इस कंडक्टर में ही बैठा होगा, वो थोड़ी नहीं कहीं जाएगा।
तो जितना इलेक्ट्रॉन होता है आपका उतने ही पॉजिटिव आयंस भी होते हैं। वो positive ions which are due to deficiency of these electrons. ये इलेक्ट्रॉन्स पहले इन्हीं पॉजिटिव आयंस में रहा करते थे, मतलब वो न्यूट्रल एटम बना के, बट जब वो एटम निकल गया वहाँ से, आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन से निकल गया, आउटर मोस्ट शेल से निकल गया, फ्री इलेक्ट्रॉन बन गया, तो उनकी वेकेंट जगहों पे आपका पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, ठीक, due to deficiency of electron. पर अब बस एक बात है कि ये जो इलेक्ट्रॉन है ये मूव कर सकते हैं, ठीक, दे कैन मूव फ्रीली, इसीलिए इन्हें फ्री इलेक्ट्रॉन्स कहते हैं। पर ये जो पॉजिटिव चार्ज हैं ये अपनी जगह पे स्टेबल रहेंगे, ये मूव बिल्कुल नहीं कर सकते। ये चीज़ें हैं, ध्यान रखना, क्योंकि ये मैं क्यों बता रहा हूँ ये भी आगे बहुत काम आएगा। अभी तो बेसिक अपने को पता है कि करंट क्या होता है, rate of flow of charge होता है, कि चार्ज का, अ, कितने टाइम में कितना चार्ज फ्लो हो रहा है, ठीक, तो उसे हम लोग उससे हम लोग करंट को मेजर करते हैं, ठीक है। करंट का एसआई यूनिट अपने को पता है एम्पेयर होती है। एंड एक और बात आई है यहाँ पे, current is a scalar quantity, ठीक, करंट एक स्केलर क्वांटिटी। अब तुम कहोगे इसमें कौन सी बड़ी बात है, हाँ बिल्कुल कोई बड़ी बात नहीं, पर ये पहले नहीं पढ़ा होगा कि why it is a scalar quantity. Scalar quantity क्यों है, वेक्टर क्वांटिटी भी तो हो सकती थी, इसका डायरेक्शन भी तो हो सकता था। हम लोग सर्किट डायग्राम में बनाते तो हैं डायरेक्शन, तो वेक्टर क्वांटिटी क्यों नहीं हो गई? क्योंकि वेक्टर क्वांटिटी इसलिए नहीं है क्योंकि इसके दो कारण हैं। सबसे बेसिक कारण, सबसे पहला है कि it does not obey the vector rule of addition. ये vector rule of addition obey नहीं करती है। अब तुम्हें इसका मैं बताऊं तो मान लो ये करंट यहाँ से आ रहा, ये करंट यहाँ से आ रहा, ठीक, ये एक जंक्शन है, फिर यहाँ से करंट दोनों ऐड हो गए, तो ये करंट है थ्री एम्पेयर, ये करंट है फोर एम्पेयर, ठीक। अब अगर वेक्टर होते ये, अगर ये वेक्टर्स की तरह ट्रीट होते तो यहाँ पे वेक्टर एडिशन लगता। वेक्टर एडिशन में ये थ्री एम्पेयर का डायरेक्शन इधर, फोर एम्पेयर का डायरेक्शन इधर, इनके बीच का एंगल थीटा, फिर इससे ये यहाँ पे जो भी आपका फोर वेक्टर प्लस थ्री वेक्टर का जो भी निकलता, वो रिजल्टेंट वेक्टर्स में कैसे निकलता है? आ, ये three square plus four square, अगर दो वेक्टर्स हैं, अगर दो वेक्टर्स दिए होते हैं तो रिजल्टेंट उनमें कैसे निकलता है? Under root A square plus B square plus two A B cos theta, ये ऐसे करके निकलता है ना पूरा वेक्टर्स में रिजल्टेंट। पर यहाँ पे तो ऐसा कुछ नहीं होगा, यहाँ पे डायरेक्ट चुपचाप से ये थ्री प्लस फोर कितना होता है, थ्री प्लस फोर होता है सेवन, तो डायरेक्ट यहाँ पे सिंपल एडिशन हो जाएगा यहाँ पे, यानी कोई वेक्टर रूल ऑफ एडिशन नहीं लग रहा है। यहाँ पे आप गैल्वेनोमीटर या एम मीटर से भी करंट मेजर करोगे तो सिंपली इनका एडिशन आएगा, कोई अलग से दुनिया भर का आंसर नहीं आएगा, कोई मतलब वेक्टर का अप्लाई होके कुछ नहीं आएगा, ठीक, क्योंकि यहाँ पे vector rule of addition obey नहीं कर रहा है यहाँ पे। ये पहली बात, सिंपल एडिशन हो रहा है इसमें।
दूसरा देखो, if the wire is bent at different places the strength of electric current remains same. अब देखो वेक्टर क्वांटिटीज हम जानते हैं, वेक्टर क्वांटिटीज क्या होती हैं, जो magnitude as well as direction पे डिपेंड करें। उनका मैग्नीट्यूड चेंज हो तब भी वो चेंज होते हैं, अगर उनका मैग्नीट्यूड सेम है बट डायरेक्शन चेंज हो रहा है कैसे भी, तब भी वो चेंज होते हैं। पर करंट का बात हो रही है तो करंट किसमें फ्लो होता है, वायर के थ्रू ही फ्लो होता है, जाहिर सी बात है। तो अगर वायर आपकी बेंट होती है ऐसे ऐसे, मान लो ऐसे या ऐसे कैसे भी बेंट होती है, तो क्या उन उन पॉइंट्स पे करंट का फ्लो या करंट की स्ट्रेंथ मैग्नीट्यूड पे कुछ इफेक्ट पड़ता है? नहीं पड़ता ना। करंट तो वही फ्लो हो रहा होता है ना। अगर तीन एम्पियर करंट फ्लो हो रहा है तो चाहे वायर गोल गोल होके जा रही हो, चाहे चौकोर होके जा रही हो, चाहे जैसे जा रही हो वायर, तो करंट तो पूरा आता है ना। ऐसा तो नहीं कि वायर के गोल गोल होने से करंट कुछ तीन एम्पियर की बजाय दो एम्पियर यहाँ मिल रहा है, यहाँ पे दो एम्पियर आ रहा है, यहाँ पे तीन एम्पियर, ऐसे तो नहीं होता ना। जितनी स्ट्रेंथ होती है करंट की वही रहती है। अब इसका एक और सबसे आसान एग्जाम्पल देखो जो तुमने बहुत बार देखा भी है, दिवाली में क्या होता है, दिवाली में बम फोड़े जाते हैं, तो बम नहीं फोड़ना, दिवाली में क्या करते हैं हम, झालर भी लगाई जाती हैं, सबके घरों में देखा होगा झालर लगती हैं। तो अगर वो झालर लगती हैं तो हैं तो वो भी वायर, फ्लो तो उससे भी हो रहा है करंट, ठीक है, तभी तो वो, अ, एल ई डीज़ और बल्ब जल रहे हैं, तो वो फ्लो तो उससे भी हो रहा है करंट। अब सबके घर में तुम देखोगे, सबके घर में अलग-अलग डिज़ाइन लगी होती है झालर की, सब अपनी क्रिएटिविटी उधर निकाल रहे होते हैं। कुछ लोग ऐसे सीधी सीधी झालर लगा देंगे जिनको ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े, ऐसे ऐसे सीधी सीधी लगा लेंगे और नीचे ऐसे गुच्छा सा छोड़ देंगे। कुछ लोग भाई एकदम मेहनत करते हैं, डिज़ाइन करते हैं, ऐसे पूरा दिया विया बनाते हैं पूरा, है ना। कुछ लोग ऐसे सिंपल ऐसे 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 लगा देते हैं। तो सबके अपनी अपनी क्रिएटिविटी है, पर क्रिएटिविटी को चलो क्रिएटिविटी को जज नहीं करना है अपने को यहाँ पे। यहाँ पे देखो चाहे जैसी भी डिज़ाइन आप बनाओ झालर से, क्या आपका करंट कहीं कम होता है? नहीं होता ना। ऐसा तो नहीं होता ना कहीं पे बहुत ज़्यादा लाइट आ जाती है, अगर यहाँ दिया बनाया तो यहाँ बहुत ज़्यादा लाइट आ गई, या यहाँ ऊपर ज़्यादा लाइट आ रही नीचे कम आ रही, ऐसा तो नहीं हो रहा ना। चाहे आपका वायर जिस भी शेप में बेंट हो, चाहे आप दिए के शेप में बेंड करो, चाहे ऐसे बेंड करो, चाहे सीधी लगाओ, आपकी करंट की स्ट्रेंथ जितनी वायर में आनी चाहिए उतनी ही आएगी, ना उससे ज़्यादा ना कम। तो वो आपका जो भी डायरेक्शन हो उससे, जो भी उसका एंगल बन रहा हो, जैसे भी चाह रही हो, उससे फ़र्क नहीं पड़ेगा। That is why it is a scalar quantity. These are the two main reasons for being scalar. तो ये एक आपको यहाँ से ये चीज़ें पता हो गई। अब अगली चीज़ें देखते हैं। अगला टर्म आया है करंट डेंसिटी। हाँ, करंट की, करंट डेंसिटी की स्पेलिंग में ये टी दोबारा आ गया, कोई बात नहीं। हाँ, करंट डेंसिटी देखो क्या है। करंट डेंसिटी होता है the amount of current flows per unit area of cross section of the wire is known as current density. यानी एक per unit area of cross section से कितना करंट फ्लो हो रहा है, ये करंट डेंसिटी हो जाती है। ठीक, तो मान लो अगर ये कंडक्टर है, ठीक, इसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कितना है? इसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है ए, ठीक। अब इससे इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से ऐसे फ्लो हो रहे हैं इस डायरेक्शन में, ये डायरेक्शन में इलेक्ट्रॉन्स फ्लो हो रहे हैं, तो करंट किस डायरेक्शन में फ्लो होगा? ऑपोजिट डायरेक्शन में, ठीक। ये डायरेक्शन में इलेक्ट्रॉन्स फ्लो हो रहे हैं तो करंट किस डायरेक्शन में? ये। तो ये जो करंट है इस क्रॉस सेक्शन ऑफ एरिया से कितना मैग्नीट्यूड फ्लो हो रहा होगा, तो वही निकालता है अपनी करंट डेंसिटी। करंट डेंसिटी क्या होता है? The amount of current flowing through per unit area of cross section, ठीक। अब ये बात मैं तुम लोगों को बता दूँ कि ये जो एरिया होता है, यहाँ पे area as a vector quantity treat किया जा रहा है, क्योंकि मैंने बताया है यहाँ पे आपके इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में, करंट इलेक्ट्रिसिटी, इन सब चीज़ों में एरिया को एज अ वेक्टर क्वांटिटी रखा गया है, वेक्टर क्वांटिटी की तरह ट्रीट किया। आपने गॉस थ्योरम वगैरह में भी एरिया को एज अ वेक्टर क्वांटिटी देखा है, तो यहाँ पे देख के चौंक मत जाना। तो इसी वजह से एरिया को एज एन वेक्टर क्वांटिटी ले रहे हैं, इसीलिए आपकी जो करंट डेंसिटी है it is a vector quantity. तो इलेक्ट्रिक करंट तो स्केलर क्वांटिटी है, but current density is a vector quantity, ठीक। तो करंट डेंसिटी आपकी क्या है? वेक्टर क्वांटिटी है, और इसे डिनोट करते हैं जे से, ठीक। और इसकी एसआई यूनिट है ampere per metre square. Simple सी चीज़ है, ठीक। ऐसी कोई, कोई बहुत, आ, अलग सी बहुत हैवी चीज़ नहीं, ये बेसिक बेसिक चीज़ें थी। तो आज की जो चीज़ें होंगी वो बेसिक बेसिक ही होंगी, यहाँ पे आपकी बहुत ज़्यादा कुछ डिटेल डेप्थ में नहीं होगा। अभी आपके आगे टॉपिक्स जो आएँगे वो अच्छे अच्छे होंगे, और किरचॉफ्स लॉ आएगा, व्हीटस्टोन ब्रिज आएगा, मीटर ब्रिज आएगा, पोटेंशियोमीटर आएगा, तो ये सब और इंटरेस्टिंग टॉपिक है, बट उसके लिए बेसिक समझना ज़रूरी है। तो बेसिक आज ज़्यादा लंबा नहीं होगा आपका, आपकी जो ये लेक्चर होगा बहुत ही मतलब मीडियम होगा, बहुत ज़्यादा लंबा भी नहीं, बहुत ज़्यादा छोटा भी नहीं, ठीक। तो आगे देखते हैं आगे क्या है। आगे है अपना, देखो कुछ टर्म्स हैं, ठीक। अब कुछ कहानी है, अब मैं बताने वाला हूँ तुम लोगों को कि इलेक्ट्रॉन कितना स्ट्रगल करता है भाई। तुमने सुना होगा कि अभी तक अनन्या पांडे ही स्ट्रगल करती, नहीं, इलेक्ट्रॉन उससे ज़्यादा स्ट्रगल करता है। मैं दिखाता हूँ कैसे। तो मान लो ये अपना कंडक्टर है, एक स्पेयर कंडक्टर, मैं इसी का एक कॉपी यहाँ बना दे रहा हूँ, ठीक। ये कुछ ऐसे सा है ना, हाँ ठीक। तो इस कंडक्टर में देखो फ्लो हो रहे हैं इलेक्ट्रॉन्स, ठीक, फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये इस कंडक्टर में फ्लो होंगे, जाहिर सी बात है, ठीक है। तो इस कंडक्टर में मान लो ये सब इलेक्ट्रॉन्स इधर की डायरेक्शन में फ्लो हो रहे हैं, ठीक है, ये बात ठीक है, बढ़िया है, फ्लो हो गए।
ठीक, आ, तो देखो क्या है, तो इस कं, आ, तो ये ये भी कंडक्टर मान लेते हैं, इसमें ये इलेक्ट्रॉन्स, यहाँ पे ये इलेक्ट्रॉन्स, ये सब फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक। अभी ये फ्लो होंगे, अभी नहीं हो रहे हैं, ठीक। तो ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं ये पहले से तो फ्री होंगे नहीं, मतलब आज़ादी पहले से थोड़ी नहीं मिली होगी, आज़ादी उनको मिली होगी थोड़ा टाइम बाद, है ना। कैसे मिली होगी भाई, उनके अंदर जो एटम्स होंगे, एटम से ये निकले होंगे बाहर, तो इनको आज़ादी मिल गई होगी। तो ये जो एटम यहाँ बचे हुए हैं, एटम्स में कौन सा चार्ज डेवलप हो जाएगा, पॉजिटिव चार्ज। अभी मैंने थोड़ी देर बताया, थोड़ी देर पहले बताया था कि अगर ये एटम है, आपका इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकल गया है, तो इस पे क्या डेवलप हो जाएगा, पॉजिटिव चार्ज। तो वो एटम इसी कंडक्टर में ही बना रहेगा। और सबसे बड़ी बात यह है कि वो एटम अपनी जगह पे बना रहेगा। वो अब ये एटम नहीं, अब तो ये आयन कहलाएगा, पॉजिटिव आयन। तो ये पॉजिटिव आयन अपनी जगह पे बना रहेगा, अपनी जगह पे स्थिर रहेगा, ठीक है, क्योंकि पॉजिटिव आयन तो मूव कर नहीं सकता, आपका सिर्फ इलेक्ट्रॉन मूव कर सकता है। तो जितने जितने फ्री इलेक्ट्रॉन्स निकले हैं उतने ही आपके पॉजिटिव आयन भी यहाँ पे बने होंगे, यहाँ पड़े होंगे, ठीक है, अपनी जगह पे एकदम स्टेबल, एकदम सख्त होके बैठे रहेंगे, ये पिघलेंगे नहीं, चाहे कोई आ जाए, चाहे कोई भी इलेक्ट्रॉन आ जाए, ये नहीं पिघलने वाले, पिघलना नहीं भाई, ठीक। तो ये भाई एकदम सख्त लौंडे। तो यहाँ पे ये इलेक्ट्रॉन क्या करता है, इलेक्ट्रॉन मूव करना स्टार्ट करता है। आप इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करते हो तो इलेक्ट्रॉन मूव करता है, ठीक। तो इलेक्ट्रॉन मान लो ये मूव किया, ये मूव किया, यहाँ पे आने के बाद ये पॉजिटिव आयन तो हटने नहीं वाला। अब भाई आप रास्ते से चल रहे हो, आपके सामने कोई एकदम बड़ा हट्टा कट्टा एकदम चौड़ा खली जैसा आदमी आ जाए, ठीक, और आप चलते जा रहे हो अपनी स्पीड में, आपने देखना देखा नहीं उसको, आप गए, आप उस सामने वाले आदमी से टकरा गए, वो सामने वाला आदमी आपको एकदम बड़ा सा हट्टा कट्टा चौड़ा आदमी आपको ऐसे देख रहा है गुस्से से, तो क्या करोगे आप? उससे लड़ लड़ोगे? लड़ सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है, तुम लड़ोगे, फिर उसके बाद फिर तुम आगे चले जाओगे, क्योंकि वो बेचारा वो तो हटने नहीं वाला, क्योंकि उसको तुम हटा भी नहीं पाओगे। तो वही चीज़ है कि ये बेचारा छोटू सा इलेक्ट्रॉन आता है, बेचारा इससे टकरा जाता है, ठीक, अब ये क्या ही करे, तो ये फिर आगे बढ़ जाने लगता है। आगे जब बढ़ता है तो ये एक और हट्टा कट्टा आदमी आ जाता है, फिर इससे टकरा जाता है छोटू सा इलेक्ट्रॉन, फिर बेचारा क्या करे, फिर आगे बढ़ जाता है, फिर ये इस, ये एक और हट्टे कट्टे आदमी से टकरा जाता है और फिर क्या करे, फिर भी आगे बढ़ जाता है। तो इलेक्ट्रॉन देखो कितना स्ट्रगल कर रहा है मूव करने में बेचारा, बार बार इसका कोलिजन हो जा रहा है, बार बार लड़ जा रहा है, ठीक है। तो क्योंकि इलेक्ट्रॉन अगर एक अप्लाइड इलेक्ट्रिक फील्ड लग रही है तो इलेक्ट्रॉन तो एक सीधा सीधा ही चल रहा है, उस पर और कोई कंट्रोल नहीं है, उस पर इलेक्ट्रिक फील्ड है तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है, तो वो तो बेचारा अपना चलेगा जैसे चल रहा है। अब उसके सामने जितने भी ये आयंस आ जाएंगे बार बार उससे उसका कोलिजन होता रहेगा, तो इलेक्ट्रॉन सीधा सीधा नहीं चल पाता, मतलब ऐसे कॉन्स्टेंटली चल नहीं पाता कि इलेक्ट्रॉन किसी कंडक्टर में सीधा सीधा बस फ्लो हो रहा है बिना किसी दिक्कत के।
वो फ्लो होता है बट उसको बहुत सारा ऑब्स्ट्रक्शन मिलता है पा, अपने पाथ में, अपने रास्ते में उसको बहुत सारा ऑब्स्ट्रक्शन मिलता है कि पहले इस इलेक्ट्रॉन, इस आयन से टकराया, फिर आगे बढ़ा, फिर इस आयन से टकराया, ठीक है, फिर आगे बढ़ा, इस आयन से टकराया, ठीक। तो कितनी बार इसका कोलिजन होता जा रहा है, यहाँ पे जितने भी ये पॉजिटिव आयन्स होंगे इनसे इसका कोलिजन होता रहेगा, ठीक। तो इससे टकराएगा, फिर आगे बढ़ेगा, फिर इससे टकराएगा, फिर आगे बढ़ेगा, फिर इससे टकराएगा, ऐसे टकराते टकराते ये फ्लो होता है, ठीक। तो एक कांस्टेंट फ्लो नहीं चलता है इसका, कोलिजन के साथ साथ चलता है कि पहले लड़ा, पहले बढ़ा थोड़ा सा, थोड़ा सा स्पीड गेन करता है, फिर टकरा गया, फिर थोड़ी स्पीड गेन किया, फिर टकरा गया, फिर गेन किया, फिर टकरा गया, फिर ऐसे करते करते वो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक पहुँचता है। तो देखो भाई कितना स्ट्रगल कर रहा है अपना भाई। तो इस तरीके से आपका इलेक्ट्रॉन फ्लो होता है। अब रही बात इन टर्म्स की, तो देखो टर्म्स क्या हैं। सबसे पहले आता है रिलैक्सेशन टाइम। तो रिलैक्सेशन टाइम क्या होता है? The time taken in two successive collisions of electron under the influence of electric field is known as relaxation time. क्या मतलब हुआ कि ये जो दो सक्सेसिव कोलिजन्स के बीच का जो टाइम इंटरवल है, ये आपका रिलैक्सेशन टाइम होता है। अब इसको नाम से समझो, रिलैक्सेशन टाइम, रिलैक्स होने के लिए टाइम, कि मान लो आपको ये पहला कोलिजन हुआ इलेक्ट्रॉन का इससे, ठीक, यहाँ पे आके इससे भिड़ गया, ठीक, तो जितनी स्पीड थी, जितना मोमेंटम था, सब, सब तो लूज हो गया होगा। जाहिर सी बात है, आप कभी रास्ते पे गाड़ी चला रहे हो, अचानक से सामने से कोई आ जाए या सामने से कुछ भी हो, ठीक, तो आप ब्रेक मार देते हो, एकदम रुक जाते हो, ठीक, आपका मतलब कोलिजन होने वाला होता है तो आप रुक जाते हो ना, या एकदम हो भी जाता है तो भी रुक जाते हो, जाहिर सी बात है। तो क्या होता है, ये रुक गया, इसका सारी वेलोसिटी, सारी एनर्जी सब कुछ चला गया। अब इसको जब अगली बार आगे बढ़ेगा तो फिर जीरो से शुरू करना पड़ेगा, है ना, फिर से वापस स्टार्ट करो और आगे जाओ, ठीक। फिर यहाँ पे अगली बार कोलिजन पे हो गया। तो ये दो सक्सेसिव कोलिजन्स के बीच का जो टाइम है, ये टाइम कहलाता है अपना रिलैक्सेशन टाइम। और रिलैक्सेशन टाइम को हम लोग डिनोट करते हैं, डिनोटेड बाय टाउ। अब कहोगे टाउ से टॉर्क डिनोट होता है, टाउ से रिलैक्सेशन टाइम डिनोट होता है, क्या, क्या चाहते हो, बच्चे की जान लेना चाहते हो? नहीं भाई, बच्चे की जान नहीं लेना चाहते। अब ये यही सत्य है कि रिलैक्सेशन टाइम आपका जो है टाउ से डिनोट होता है, और ये बात भी सत्य है कि आपका टॉर्क जो है वो भी टाउ से रिलेट, अ, डिनोट होता है। तो लेटर एक है, इसके डिनोशन अलग-अलग हैं, बट उससे कोई इतना फर्क नहीं पड़ता, आपको पता चल जाएगा कि इसमें कहीं टॉर्क आपको फिलहाल यूज़ करने की ज़रूरत नहीं आएगी, ठीक। तो आपको यहाँ पे टाउ का मतलब रिलैक्सेशन टाइम ही समझना है, ठीक। तो relaxation time is denoted by tau, और ये क्या होता है, it is a time in between two successive collisions of electron under the applied electric field. जब under the influence of electric field, क्योंकि ये जो इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है किसके इन्फ्लुएंस में मूव कर रहा है, इलेक्ट्रिक फील्ड के। जाहिर सी बात है आपने पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई किया तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी अप्लाई हो रही।
तो इलेक्ट्रिक फील्ड के आ, क्या बोलते हैं इन्फ्लुएंस में ये इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है जिसके अंदर उसका कोलिजन हो रहा है, और कोई भी दो सक्सेसिव कोलिजन यानी एक के बाद एक कोलिजन के बीच का जो टाइम होता है वो कहलाता है रिलैक्सेशन टाइम, रिलैक्स होने के लिए। अगला टर्म क्या है, ड्रिफ्ट वेलोसिटी। ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है। ड्रिफ्ट वेलोसिटी बेसिकली क्या होता है, अब यहाँ पे चार लाइन की डेफिनेशन लिखी है, मैं तुम्हें सिंपल वर्ड में बताऊं तो ड्रिफ्ट वेलोसिटी क्या है, velocity of electrons moving in the conductor. पर अब कंडक्टर में इलेक्ट्रॉन सीधा सीधा तो मूव कर नहीं रहा, मतलब वो बार बार ये मूव कर रहा है, फिर रुक जा रहा है, फिर मूव कर रहा है, फिर रुक जा रहा है, फिर मूव कर रहा है, रुक जा रहा है, फिर मूव कर रहा है, फिर रुक जा रहा है, फिर मूव कर रहा है, फिर रुक जा रहा है। तो कांस्टेंट वेलोसिटी तो है नहीं। तो ड्रिफ्ट वेलोसिटी बेसिकली क्या होता है, ड्रिफ्ट वेलोसिटी होती है एक एवरेज वेलोसिटी कह लो इलेक्ट्रॉन की किसी भी एक कंडक्टर में, ठीक। तो वही यहाँ पे लिखा गया है, the small constant velocity acquired by the electron in the direction of length of conductor under the influence of electric field is known as velocity of electron. तो मतलब वो स्मॉल कांस्टेंट वेलोसिटी है, वो एक एवरेज वेलोसिटी जो इस कंडक्टर में इलेक्ट्रॉन के फ्लो में है इस उस इलेक्ट्रॉन की, क्योंकि बार बार देखो चल रहा रुक रहा चल रहा रुक रहा, तो एक स्मॉल जो एक कांस्टेंट वेलोसिटी आपकी बन रही है यहाँ पे, तो वो एक वेलोसिटी कहलाती है इलेक्ट्रॉन की। क्योंकि देखो अगर कोलिजन जब भी होता है तो ऐसा नहीं कि कोलिजन होने के बाद आधा घंटा इलेक्ट्रॉन वहीं बैठ गया, ऐसा नहीं होगा। कोलिजन हुआ, ठीक, बहुत मिली सेकेंड का बात होती है, बहुत मिली सेकेंड की बात होती है, कर, क्योंकि करंट और इलेक्ट्रॉन इतना तेज फ्लो हो रहे होते हैं कि भाई वो तो अपने को देखने के मतलब देखा भी नहीं जा सकता, इतनी तेज फ्लो हो रहे होते हैं। तो वो इतनी तेज फ्लो हो रहे होते हैं कि वो जो जब कोलाइड करते हैं तो पता नहीं चलता कि कोलाइड हुआ है, ठीक। कोलाइड होके वो बैठा नहीं रह जाता कि ऐसे लड़ा और रुक गया, ठीक, वो लड़ा रुका तुरंत गया, फिर रुका मतलब कोलाइड किया फिर गया, फिर कोलाइड किया फिर गया, कोलाइड किया गया, और वो इतनी स्पीड में हो रहा होता है कि वो एक समझ नहीं आता। तो बेसिकली यहाँ पे इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है, ड्रिफ्ट कर रहा है। गेम खेले होंगे ना, ड्रिफ्ट, ड्रिफ्ट करते थे ना, एनएफएस खेले होंगे बहुत बार, बचपन में बहुत खेला होगा एनएफएस। तो एनएफएस में क्या करते थे, ड्रिफ्ट करते थे। तो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे क्या कर रहा है, ड्रिफ्ट कर रहा है, ऐसे ऐसे, ठीक, वो एकदम ऐसे एकदम तेज चलता है फिर रुकता है, तेज चलता है रुकता है, तेज तेज ऐसे ऐसे करते करते वो ड्रिफ्ट कर रहा है। तो इसीलिए एक वेलोसिटी जो इसकी कहला रही है इसे ड्रिफ्ट वेलोसिटी कह रहे हैं, ऐसे समझ सकते हो। दूसरी बात यहाँ पे ये डेफिनेशन से समझ सकते हो, एक एवरेज वेलोसिटी की तरह समझो इलेक्ट्रॉन की velocity in a motion of electron when in the conductor, ऐसे समझ लो, ठीक। इलेक्ट्रॉन की velocity inside the conductor under the influence of electric field, ऐसे समझ सकते हो। तो ये कुछ टर्म्स थे, ठीक। और जो path acquired by the electron है उसे हम मीन फ्री पाथ भी कहते हैं।
और इसमें हाँ बस बेसिक चीज़ें यही हैं। अब हम लोग देखेंगे relation between electric current and drift velocity. तो ये जो टर्म्स आया है, ये ड्रिफ्ट वेलोसिटी जो टर्म आया बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है। अब इसका जो अगला रिलेशन बताने जा रहा हूँ वो एक डेरिवेशन हुआ करती थी, वो आपकी सब्जेक्टिव पेपर में पूछी जाती थी। तो there is a great chance कि आपके ऑब्जेक्टिव पेपर में भी उससे रिलेटेड क्वेश्चंस या उससे रिलेटेड, अ, चीज़ें पूछी जाएँ, ठीक। तो अभी जो अगला रिलेशन बताने जा रहा हूँ वो ज़रूरी है, वो ध्यान से देखना। तो अगला रिलेशन है relation between electric current and drift velocity. तो इन दोनों के बीच में क्या रिलेशनशिप है भाई, रिलेशनशिप इन दोनों का कितना कॉम्प्लिकेटेड है, कितना कॉम्प्लेक्स है, तो देखते हैं, समझते हैं, जानते हैं, पहचानते हैं। तो यहाँ पे वही अपना कंडक्टर, तो ये जो कंडक्टर है यहाँ पे कंडक्टर अपना बस कंडक्टर नहीं है, ये कंडक्टर का जो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है, ये, ये एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कितना है, ए, ठीक। ये वाला पॉइंट मैं मान ले रहा हूँ पी, ये वाला पॉइंट मान ले रहा हूँ क्यू, ठीक। ये जो इसकी लेंथ है पी क्यू है मान लो, ठीक। और आ, अगर मान लो एक इलेक्ट्रॉन है यहाँ पे एकदम कॉर्नर पे है, ठीक, तो इस इलेक्ट्रॉन को यहाँ ए पी पॉइंट से लेके क्यू पॉइंट तक पहुँचने में, यहाँ तक पहुँचने में कितना टाइम लग रहा है, टी टाइम लग रहा है, ठीक। मैं ये कुछ बेसिक्स यहाँ पे बता दे रहा हूँ कि ये जो इलेक्ट्रॉन है यहाँ पे, मतलब जो पी पॉइंट पे जो इलेक्ट्रॉन है उसको यहाँ से लेके यहाँ तक मूव करने में जितना टाइम लग रहा है उसे मैं सपोज कर ले रहा हूँ T. Let the time taken by the electron in moving from point P to Q, तो पी से क्यू तक पहुँचने में उसने जितना टाइम लिया वो हो गया टी, ठीक। And the drift velocity of electron is V D, यहाँ पे मैंने इलेक्ट्रॉन की ड्रिफ्ट वेलोसिटी वी डी मान ली है, ठीक। तो यहाँ पे थ्योरी वही लग रही जो मैंने अभी इससे पहले बताई थी, तो कहानी पूरी यही लग रही है, ठीक। उसी कहानी को हम लोग फॉलो करते हुए अभी आगे बढ़ेंगे। तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी क्या है, वी डी, यानी ड्रिफ्ट वेलोसिटी है, ठीक। इस कंडक्टर का एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कितना है, ए है, ठीक। यहाँ से लेके यहाँ तक कितना टाइम लग रहा है इलेक्ट्रॉन को फ्लो करने में, एक सेकेंड, अच्छा चलो ठीक। तो यहाँ से लेके यहाँ तक का जो, अरे यार हाँ, जब मिटाना चाहो तो आ जाता है, जब, जब उसको लिखना चाहो तो मिटर जाता है, अजीब ज़िंदगी भाई। हाँ, तो ये उसका area of cross section A है, यहाँ इस पॉइंट से इस पॉइंट तक इसने कितना टाइम लिया, ए है, इस पॉइंट से इतना यहाँ तक टी टाइम लिया, और ये इसकी ड्रिफ्ट वेलोसिटी वी डी है, ठीक। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें हो गई। अब देखो, अब करते हैं डेरिवेशन। सपोज करते हैं let number of electrons per unit volume, per unit volume कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं, सपोज कर लेते हैं एन, मतलब एक यूनिट वॉल्यूम में कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं, एन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स मान लेना है, ठीक। अब वो यूनिट वॉल्यूम कुछ भी हो सकता है, वन सेंटीमीटर क्यूब हो सकता है, वन मीटर क्यूब हो सकता है, ठीक। तो यूनिट वॉल्यूम में कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं, एन, ठीक है।
आ, तो अगर हम लोग डिस्टेंस निकालें, distance travelled by electron in time T, T time में कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया, यानी यहाँ से लेके यहाँ तक का जो डिस्टेंस ट्रैवल किया वो निकालना। तो यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस क्या है, पी क्यू। ये पॉइंट क्या है, पी क्यू है, ये पॉइंट पी है, ये पॉइंट क्यू है। तो इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ तक तो जा रहा है, तो हमने इतना डिस्टेंस निकालना है। डिस्टेंस इक्वल्स क्या होता है, डिस्टेंस इक्वल्स होता है स्पीड इनटू टाइम। नौवीं क्लास में ये फॉर्मूला पढ़ा था, है ना, याद होगा। तो यहाँ पे जो डिस्टेंस निकालना है, टाइम कितना है टी, स्पीड कितनी है वी डी, यही तो स्पीड है इलेक्ट्रॉन की। तो डिस्टेंस निकालना है, अगर यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस निकालना है यानी पी क्यू निकालना है, तो ये क्या हो जाएगा, speed into time, V D into T, यानी पी क्यू आ गया अपना वी डी इंटू टी, ठीक है, डिस्टेंस आ गया अपना। अब देखो हमें निकालना है वॉल्यूम ऑफ इलेक्ट्रॉन निकालते हैं, सॉरी वॉल्यूम ऑफ कंडक्टर निकालते हैं, वॉल्यूम ऑफ इलेक्ट्रॉन नहीं, वॉल्यूम ऑफ कंडक्टर। तो वॉल्यूम क्या होता है, एरिया इंटू हाइट होता है, बेसिक मैथ्स मालूम होगी, ठीक। तो एरिया यहाँ पे क्या है, area of cross section A, height कितनी है यहाँ से यहाँ तक की, पी क्यू, देखो हाइट कितनी है, पी क्यू है, ठीक, P Q is the height, तो यानी हो जाएगा A into P Q, which is P Q ये है और बाकी A into V D T. तो ये आ गया टोटल वॉल्यूम आ गया, ये, ये जो आया है, ये जो भी एक्सप्रेशन आया है A V D T, A in area into drift velocity into time, तो ये क्या आया है, टोटल वॉल्यूम, ठीक। अब देखो टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स निकालते हैं, total number of electrons in total volume. तो अभी तक हम लोग ने जो इलेक्ट्रॉन्स माने थे वो पर यूनिट वॉल्यूम माने थे, यानी यूनिट वॉल्यूम, एक सिंगल वॉल्यूम में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने माने थे, एन, ठीक। तो टोटल वॉल्यूम में कितने हो जाएँगे, जाहिर सी बात है। अब भाई आ, एक वॉल्यूम में एक सेंटीमीटर क्यूब में एन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो टेन सेंटीमीटर क्यूब में कितने हो जाएँगे, टेन इंटू एन, जाहिर सी बात है, सिंपल सी चीज़ है, यूनिटरी मेथड। तो वन यूनिट वॉल्यूम में कितने हैं, वन वॉल्यूम में कितने हैं, एन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, ठीक। तो ये टोटल वॉल्यूम कितना आ रहा है, ए वी डी टी, तो यानी ए वी डी टी, ये टोटल वॉल्यूम में कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन हो जाएँगे, इसको एन से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक। तो टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने आ गए, N A V D T. ये टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हो गए हैं इस पूरे वॉल्यूम में, इस पूरे कंडक्टर के अंदर। वो कितने भी हो सकते हैं, सौ, दो सौ, डेढ़ सौ, तीन सौ, चार सौ, जितने भी हो सकते हैं, ठीक, सपोज कर ले रहे हैं।
तो total number of electrons in this volume, in this conductor are N A V D T, ठीक। अब आपने ये देखा होगा Q equals N E, N E ना लिखो या वैसे लिख दो, चार्ज इक्वल्स क्या होता है, number of electrons into charge, number of electron into charge of electron, ठीक। ये तो Q equals N E पढ़ा होगा ना, क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज बहुत पहले पढ़ा था, number of electron into charge of electron. तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे कितने हैं, खुद देखो, खुद बताओ, अभी बताया था। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे, टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इस पूरे कंडक्टर में कितने, टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स अभी निकाले हमने, N A V D T. तो इस वैल्यू को उठा के कहाँ रख दो, यहाँ पे, तो ये फॉर्मूला बन जाएगा A V D T, sorry N A V D T into E. इसको थोड़ा सा रीअरेंज करके लिख लो तो Q equals आ जाएगा N E A V D T, ठीक, ये आ गया। अब अपने को पता है करंट क्या होता है, rate of flow of charge, ठीक। चार्ज अपना कितना आ गया, ये आ गया N E A V D T, ठीक। करंट क्या हो गया, Q upon T. तो Q upon T यानी Q को Q की वैल्यू ये रखो, N E A V D T upon T, T से T cancel हो जाएगा, तो यहाँ पे करंट की वैल्यू क्या आ रही है, I equals N E A V D, T से T cancel हो गया, ठीक। यहाँ पे करंट और ड्रिफ्ट वेलोसिटी के बीच में रिलेशन देखो क्या आ रहा है, करंट और ड्रिफ्ट वेलोसिटी के बीच में रिलेशन आ रहा है, कुछ आ रहा है, ठीक। अब किसी एक स्पेसिफिक कंडक्टर के लिए ये सारी वैल्यूज तो कांस्टेंट रहेंगी, number of electrons, charge of electron, area किसी एक स्पेसिफिक कंडक्टर के लिए कांस्टेंट रहेंगी। तो यानी यहाँ पे देखो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है ये दोनों, तो ये रिलेशन है आपका करंट और ड्रिफ्ट वेलोसिटी के बीच में, ठीक। तो ये जो आपका फॉर्मूला आ रहा है N E A V D आ रहा है, ठीक, N E A V D. तो ये, ये हो गया फॉर्मूला। अब आपने ये भी पढ़ा होगा, करंट डेंसिटी पढ़ा होगा, करंट डेंसिटी पढ़ा है ना, बिल्कुल पढ़ा है। करंट डेंसिटी देखो, करंट डेंसिटी क्या होती थी, करंट डेंसिटी होती थी J equals I upon A. तो आई का ये जो फॉर्मूला आया है उसको इसमें यहाँ पे रखो, तो N E A V D upon A, तो ए से ए कैंसिल हो जाएगा, यानी जो यहाँ करंट डेंसिटी का फॉर्मूला आ जाएगा वो ये आ जाएगा एन ई वी डी। तो ये हो गया आपका relation between current density and drift velocity. तो ये भी आपका आ सकता है, तो दोनों फॉर्मूले इसी से आ रहे हैं। एक आपका relation between current and drift velocity है, दूसरा आपका relation between current density and drift velocity है। तो ये पहले तो आपकी डेरिवेशन आती थी इसकी, तो डेरिवेशन में बोल दिया जाता था derive the relation between current density and drift velocity, तो पूरा काम यहाँ तक करना पड़ता था, फिर उसके बाद ये स्टेप और करने पड़ते थे, तो ये पूरा डेरिवेशन हो जाती थी। तो पहले ही डेरिवेशन आती थी, ठीक, पूछी जाती थी, इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी आते थे।
तो अब ऑब्जेक्टिव्स में इससे रिलेटेड भी क्वेश्चंस आ सकते हैं, एमसीक्यूज आ सकते हैं, न्यूमेरिकल्स में आ सकते हैं, तो इसलिए ये चीज़ें समझना ज़रूरी हैं, ठीक। तो ये रिलेशन आपका कुछ ऐसे सा ही है, ठीक। तो ये दो मेन रिलेशन आए हैं, ये दो मेन फॉर्मूले आए हैं, इनको मत भूलना, इनको ध्यान में रखना, ठीक। तो देखो आज की चीज़ें इतनी हैं, आज कोई एमसीक्यू नहीं बता रहा हूँ आज, क्योंकि एमसीक्यू इसलिए नहीं बता रहा हूँ, एक आध एमसीक्यू बताने से कोई मतलब नहीं है ना। अभी और टॉपिक्स आने दो आपके, इसके बाद वाले जो टॉपिक्स हैं तो एक साथ अगर जब न्यूमेरिकल हम लोग करेंगे तो ज़्यादा समझ में भी आएगा और सही से हो भी जाएंगे प्रैक्टिस। इससे रि-, अभी इससे ज़्यादा कोई न्यूमेरिकल अभी कोई खास ऐसे है नहीं, ठीक। तो अब वो इससे ज़्यादा अगर न्यूमेरिकल होंगे तो एक आध ही होंगे, तो फिर उससे कुछ मतलब नहीं, तो वो तो मैं अगले टर्न पे भी करा सकता हूँ, ठीक। तो यही सब चीज़ें हैं। तो अब अगली जो टॉपिक्स आपके हैं, अगले आपके कुछ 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 बेसिक हैं, कुछ कुछ आपको, आ, जाने माने हैं और कुछ कुछ आपके लिए नए हैं। तो वो देखेंगे, ओम्स लॉ देखेंगे in vector form. Ohm's law आज तक आपने पढ़ा है, ठीक। V is proportional to I, V equals I R, V upon I equals R equals constant, ये सब आपने पढ़ा है। But Ohm's law in vector form तो नहीं पढ़ा ना, वेक्टर फॉर्म में पूछा जा सकता है। तो वेक्टर फॉर्म में ओम्स लॉ को कैसे लिखेंगे, रेजिस्टिविटी के टर्म्स में लिखते हैं, कंडक्टिविटी के टर्म्स में लिखते हैं, तो ये सब चीज़ें हम लोग जानेंगे। और उसके बाद फिर आपके जो टॉपिक्स आएंगे किरचॉफ्स लॉ, व्हीटस्टोन ब्रिज, तब उसको देखेंगे, ठीक है। तो मेरे ख्याल से हाँ जी, एज द लेजेंड सेज, खत्म, bye bye tata good bye गया। तो चलते हैं फिर, good night, bye bye, tata, see you, मिलते हैं।